अगर आपने अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में कोई pen drive या मेमोरी कार्ड लगाई है और उसमें सारा का सारा डेटा बोलता है कि करप्ट हो चुका है, ये pen drive फॉर्मेट करनी पड़ेगी, आप पूरा होप हार जाते हैं, बट don't worry, मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताने वाला हूं।
Oh my God! Wow!
पहले तो जब भी आप अपने कंप्यूटर या पीसी में कनेक्ट करते हैं तो आपको ड्राइव का लेटर याद रखना है। किसी का सी होता है, किसी का डी होता है, किसी का एफ होता है, किसी का जी होता है। सर्च में जाके cmd टाइप करिए और उसको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर दीजिए। और यहाँ पर ये वाली Command आपको डालनी है, आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, सिर्फ कॉपी पेस्ट करना है आपने। बस जो आपका ड्राइव का लेटर है वो आपको ध्यान से डालना है और उसके बाद एंटर मार देना है। अब ये पूरा का पूरा इसको चेक करेगा और इसके सारे एरर्स देखेगा और बिल्कुल नीचे आके आप जब देखेंगे तो ये आपको बता देगा कि हमने सारे एरर्स इसके रिजॉल्व कर दिए हैं। अगर ये वीडियो आपको जरा भी इंफॉर्मेटिव लगी है तो इसको अभी सेव करिए, क्योंकि लाइफ में कभी ना कभी ये वीडियो आपके काम जरूर आएगी। साथ साथ इस वीडियो को लाइक और।